मैं हूं हरीश चावला और आप देख रहे हैं Samachar Express. खबरों की शुरुआत मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के देवास में दुर्गा उत्सव के लिए बनाई गई गाइडलाइन का हिंदू संगठनों ने अब विरोध शुरू कर दिया है। हिंदू संगठनों द्वारा सरकार से इस गाइडलाइन में संशोधन करने की मांग उठाई गई है। संगठनों का कहना है कि गाइडलाइन में छः फीट की प्रतिमा विराजमान करने का नियम है, जबकि मूर्तिकारों द्वारा पहले ही दस फीट की प्रतिमा बना दी गई है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के खातेगांव नगर की समस्त नवरात्रि उत्सव समितियों द्वारा मध्य प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान को ज्ञापन सौंपा गया है। इस ज्ञापन के माध्यम से अनुविभागीय अधिकारी संतोष तिवारी से गाइडलाइन में संशोधन की मांग की गई है। ज्ञापन में यह भी कहा गया है कि शासन द्वारा धार्मिक व सामाजिक आयोजनों में सौ लोगों के शामिल होने की अनुमति प्रदान की गई है। ऐसे में दुर्गा विसर्जन के लिए केवल दस लोगों की स्वीकृति बिल्कुल तर्कहीन है। संगठनों के पदाधिकारियों ने ज्ञापन के माध्यम से सरकार द्वारा दुर्गा उत्सव के लिए बनाई गई गाइडलाइन का पुरजोर कड़ा विरोध किया है। साथ ही गाइडलाइन में संशोधन करने की मांग भी उठाई गई है।
विभिन्न जो नवदुर्गा उत्सव समिति हैं उन्होंने ज्ञापन दिया है। शासन की गाइडलाइन में कुछ संशोधन के लिए उन्होंने मांग विचार विमर्श करेंगे और जो भी शासन की गाइडलाइन है उनको अवगत कराया जाएगा कि उन गाइडलाइन का पालन सबको करना है।
सर, ये बीस लोगों के जो समिति का है और केंद्र सरकार की गाइडलाइन में सौ लोगों का है आयोजनों का, ये कहीं विरोधाभास पैदा कर रहा है।
अब ये शासन स्तर की बात है, जो भी मांग है लोगों के हम शासन को भेज देंगे।
नहीं नहीं, जो राज्य शासन की गाइडलाइन है नवरात्रि उत्सव को, उसमें बीस लोगों का उन्होंने दिया है और केंद्रीय गवर्नमेंट का जो आदेश है पूर्व में वो सौ लोगों का है।
हाँ, ये शासन स्तर का मैटर है, शासन स्तर से ही डिसाइड होगा जो भी होगा।
ठीक।
नौ दुर्गा उत्सव समिति जितनी भी खातेगांव में है, लगभग पच्चीस से तीस समितियां खातेगांव में, सब लोगों ने मिलकर आज मीटिंग की और ये निर्णय लिया कि शासन ने जो गाइडलाइन दी है कोरोना संक्रमण काल में, वो गाइडलाइन का अनुपालन करना अव्यावहारिक है, संभव नहीं है। उनकी गाइडलाइन के हिसाब से नौ दुर्गा उत्सव समिति किसी हालत में दुर्गा महोत्सव नहीं मना पाएगी, क्योंकि नौ दुर्गा महोत्सव जो शुरुआत हमारे हिंदू परंपरा में शांति शक्ति का प्रतीक है और इससे आशा और उमंग का संचार होता है। लगभग कोरोना काल में आठ महीने से लोग कुंठित हो चुके हैं और ऐसे में नौ दुर्गा महोत्सव मनाना बहुत ज़रूरी भी है। और चूँकि लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, राजनीतिक पार्टियों की सभाएं चालू शुरू हो चुकी है जिसमें हज़ारों की संख्या में लोग एकत्रित हो रहे हैं। हालांकि हमारी समितियां संक्रमण काल में शासन के साथ है, और कोरोना संक्रमण का अनुपालन करने की पूरी पुरजोर कोशिश भी कर रही है, लेकिन शासन ने जो अव्यवहारिक नियम, विसंगतिपूर्ण जो नियम बनाए हैं उसका अनुपालन करना संभव नहीं है। ऐसी स्थिति में शासन से यही मांग है सभी समिति की ओर से कि वो एक बार पुनः विचार करें और व्यवहारिक रूप से गाइडलाइन बनाएं ताकि शांतिपूर्ण इस समारोह को मना सकें।
ठीक, धन्यवाद।
समितियों ने ये निर्णय लिया है कि जो सरकार की गाइडलाइन यहाँ पर आई है उसके हिसाब से जो इन्होंने दस बाय दस का पंडाल बनाने का दिया है, दुर्गा विसर्जन में दस लोगों की अनुमति दी है मूर्ति को ले जाने के लिए, तो ये कतई संभव नहीं है। आज जिस हिसाब से दस बाय दस का इन्होंने पंडाल का बोला है, तो दस बाय दस के पंडाल में आठ फीट की तो मूर्ति हो जाती है, फिर उसके बाद में नौ ग्रह पंडाल आते हैं, हवन कुंड आता है, पूजन सामग्री आती है, प्रसाद वितरण के लिए व्यक्ति खड़ा होता है। दस बाय दस के पंडाल में दुर्गा जी की प्रतिमा विराजित करना बिल्कुल ही असंभव है। सरकार, दोनों ही राजनीतिक दल, जितने भी राजनीतिक दल मध्य प्रदेश में सक्रिय हैं, सभी अपनी अपनी आम सभा में हजारों की संख्या में लोग एकत्रित करते हैं, उनके बड़े बड़े पंडाल बनते हैं, दस दस हजार स्क्वायर फीट के पंडाल बनते हैं। क्या कोरोना वहां पर नहीं जाएगा? कोरोना सिर्फ माता जी के दरबार में ही आएगा?
अभी कहाँ बने थे? उन्होंने कहा सबर गुना में हो गई।
आपके सावेर आम सभा हुई थी, आपके मेयर हुई थी, गुना हुई थी। बहुत जगह ऐसी है जहां पर सरकार नेताजन अपनी टीम को लेकर एकत्रित होते हैं और वहां पर भी बहुत सारी मात्रा में भीड़ रहती है। तो ये कहीं से कहीं तक संभव नहीं है कि दस बाय दस के पंडाल में माता जी की प्रतिमा स्थापित होगी। सरकार को आज हमने ज्ञापन दिया, सभी नवदुर्गा उत्सव समिति के सदस्यों के माध्यम से यहाँ पर एस डी एम साहब को ज्ञापन दिया है और ज्ञापन के माध्यम से सरकार को ये इस बात से भी अवगत करा दिया है कि दुर्गा जी तो की प्रतिमा तो विराजमान होगी, एक साल में एक बार ये महा शारदीय पर्व आपने जो नियम भेजे हैं, बनाए हैं, उन नियमों में संशोधन करके दूसरे नियम बनाकर कम से कम बीस फीट का पंडाल।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।